Hello everyone, welcome to my channel. आज मैं आपको बताने जा रही हूँ मटर पनीर की सब्ज़ी रेस्टोरेंट स्टाइल में कैसे बनाते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पे एक बॉल हरा मटर लिया है और लगभग 200 ग्राम मैंने यहाँ पे पनीर लिया है। इसके अलावा मैंने कटे हुए टमाटर लिए हैं लगभग दो, पाँच से छः कलियाँ मैंने लहसुन की ली है। कटी हुए मैंने कुछ अदरक के टुकड़े और दो हरी मिर्च ले ली है। इसके अलावा मैंने लिया है कटा हुआ प्याज। खड़े मसालों में हम लेंगे तेज पत्ता, लौंग, दालचीनी के दो टुकड़े, तीन लौंग और दो तेज पत्ते मैंने लिए हैं। अब हम सबसे पहले कढ़ाई को गरम करेंगे और उसमें तेल डालेंगे। आप कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे सरसों का तेल लिया है। इसमें सबसे पहले मैंने जितने भी खड़े मसाले थे वो मैंने डाल दिए हैं। इनको हल्का सा भून जाने के बाद हम इसमें डालेंगे लहसुन। लहसुन को मैंने कट नहीं किया है क्योंकि इसे मुझे इसका पेस्ट बनाना है और लहसुन को बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है। उसके बाद मैंने डाल दिए हैं अदरक के टुकड़े। इसको हल्का सा फ्राई करने के बाद, कुछ सेकंड्स के बाद हम इसमें डाल देंगे प्याज। इसको भी कुछ सेकंड्स के लिए फ्राई कर लेंगे। किसी भी चीज़ को बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है। थोड़ा सा फ्राई होने के बाद हम डाल देंगे टमाटर। उसके बाद हम इसी में डाल देंगे हरी मिर्च और इसको लगभग 10 सेकंड के लिए हम फ्राई करेंगे। इन सबको हल्का सा फ्राई होने के बाद हम निकाल लेंगे अलग बर्तन में और इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे और इसका पेस्ट बना लेंगे। ये ठंडा हो जाएगा तो फिर इसका मिक्सी में पीस कर पेस्ट बना लेंगे। एक बॉल में मैंने यहाँ पे थोड़ा सा पानी लिया है और मैं कुछ इसमें मसाले डालूँगी। मसाले, हल्दी पाउडर मैंने डाला है लगभग एक चम्मच। एक चम्मच मैंने धनिया पाउडर डाला है। इसके अलावा मैंने यहाँ पे लिया है गरम मसाला, लगभग आधा चम्मच। और फिर मैंने यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्च डाली है एक चम्मच के लगभग और इसको मिक्स करके मैं रख दूँगी। ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो करें, आप ऐसे भी मसाले डाल सकते हैं। इससे डालने से मसाले सोख हो जाते हैं अच्छे से। फिर हम उसी तेल में कढ़ाई कढ़ाई में तेल और थोड़ा सा ऐड करके उसी में मैं फिर से ग्रेवी की तैयारी करूँगी। सबसे पहले मैंने यहाँ पे हींग डाला है, उसके बाद मैंने जीरा डाला है लगभग आधा चम्मच और इसको थोड़ा सा भून लेंगे।
उसके बाद मैंने बारीक कटी हुई प्याज डाली है। बारीक कटी हुई प्याज को भून लेने के बाद मैंने जो मसाले का पेस्ट बनाया था, जो पानी में डाल के मैंने सोक किया था, उसको मैं डाल दूँगी। सोक करने से मसाले का फ्लेवर थोड़ा अच्छा हो जाता है। ये स्टेप आप स्किप भी कर सकते हैं, आप चाहें तो मसाले उसी पेस्ट में भी डाल सकते हैं। ये देखिए मसाले अच्छे से भुन जाएँगे तो देखिए तेल अलग होने लगेगा, यानी कि मसाले हमारे अच्छे से भुन चुके हैं। मसाले भुनने के बाद जो मैंने प्याज, टमाटर और लहसुन का पेस्ट बनाया था वो मैं इसी में डाल दूँगी। मैंने उसमें से तेज पत्ते निकाल लिए थे, तेज पत्ते आप बाद में डाल दीजिएगा और इसको थोड़ा सा भून लेंगे मसालों के साथ में। भूनने के बाद हम इसको लगभग एक मिनट के लिए ढक देंगे ताकि जो मैंने पेस्ट डाला है थोड़ा सा अच्छे से पक जाए। ये देखिए इसमें बॉईल आ चुका है, ये पक चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे मटर। यहाँ पे मैंने फ्रोज़न मटर ली हुई है और मैंने तेज़ पत्ते जो निकाले थे उसमें मैंने फिर से इसमें ऐड कर दिया है। इसके बाद मटर को थोड़ा सा भूनने के बाद मैं इसमें डाल दूँगी पनीर। और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर मैंने इसमें ऐड किया है नमक, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल सकते हैं। फिर हम इसको ढक देंगे लगभग दो से तीन मिनट के लिए, क्योंकि सभी चीज़ें पक चुकी हैं, इसमें कुक हो चुकी हैं। पनीर को बहुत ज़्यादा कुक नहीं करना है, थोड़ा सा ही कुक करना है। बॉयल आने पर हम इसे इसका ढक्कन खोल देंगे और ये देखिए पनीर मटर लगभग कुक हो चुका है और ये पनीर मटर हमारा रेस्टोरेंट स्टाइल बनकर तैयार है, जो बहुत ही टेस्टी लगता है खाने पे और बहुत ही इजी तरीके से ये बनकर तैयार हो जाता है।